हाई, मुँ बसवा के बाद कादरवल्ली गाउं के पास फिर से लड़ाई हुई, यह लड़ाई भी काटे की थी, लेकिन इस लड़ाई में गंगामिका देवी को वीर गती प्राप्त हुई, गंगामिका देवी के गुजरने के बाद सभी शरण अपने आपको अनात मैसुस कर अपने लगे थे, अब माची देवने अकन अगमा और चन बसवान्ना के साथ बैट मिलकर शरण गणों को दो गुटों में बाटने का प्रस्तव रखा, और कहा कि दोनों गुट अलग-अलग रास्ते से उलवी पहुचेंगे, और सभी वही मिलने की योजनाम बनाई, एक ग मेत्रुत्व माची देवने करते हुए सैयादरी के अंतिम छोर की ओर से उडवी जाने का मार्ग चुना, वहां बीजकरनी के घने जंगल थे, और पुरुषभर उन्ची उन्ची घास थी, यहां शर्णों ने सुरक्षित महसुस किया, माची देवने ठके शर्णों के विश और खुद भूम फिरकर उस क्षेत्र का निरिक्षन किया, परवत माथे पर एक मीठे पानी का तालाब था, सुरक्षा और शत्रों पर नजर रखने की दृष्टी से, तथा लड़ने की दृष्टी से परवत शिखर पर बस्ती करना अधिक स्रेश कर था, इसलिए वे सभी क लेकर परवत माथे पर गए, कुछ दिन वही सुस्ता कर फिर उन्होंने उल्वी की ओर प्रस्तान किया, दूसरा गुडवी आकर उन्हें उल्वी में मिला, सभी अपने अपने मंतव्य स्थान पर पहुच गए थे, इसलिए खुश थे, उन्होंने सारा वचन साहित्य एक ग वहां रहने के बाद, वहां अक्का नागामा के कहने पर वहां के लोगों में जन जागरूती लाने के विचार से एक शिवीर रखा गया, फिर कुछ दिनो बाद, चन बस्वन्ना ने निंगलिंगांग सामरसे साधा, कुछ शरण गण, आजुबाजुक एक शेत्रों में जा जो अपने पिता की तरह ही वैराग्य मूर्तिय और जंग संचारी थे, वे उल्वी में इन लोगों से मिलने आ गए, अब वहां थोड़े ही शरण बचे थे, उनमें मुख्य थे अक्का नागमा, माची देव, चंदया, कक्कया, आदी एक दिन बुद्धी मती दूर दृष्टी वाली व्यवहार कुशल अक्का नागमा ने सभी को कहा, हम उल्वी तक वचन साहित्य सुरक्षित लाए हैं, लेकिन अभी हमारी जिमेदरी पूर्ण नहीं हुई है हम लोगोंने प्राणपन से सैनिकों से लड़कर वचन साहित्य यहां सुरक्षित रखा तो है, लेकिन हम लोग भी कितने दिन रहने वाले हैं, ऐसे में यह वचन साहित्य कीडों मकोडों के भेट चड़ जाएगा, और हमारा कष्ट सार्थक भी नहीं होगा अतहा, आप लोगों को पुनहा दो गुट में विभाजित होकर, दोनों गुट आधा आधा साहित्य ले जाकर वीर शेव मठों में बाट देना चाहिए इससे वचन साहित्य सुरक्षित भी रहेगा, और उनका प्रसार भी होगा Thank you